नमस्कार दोस्तों ग्यान विस्तर क्लासेज में आप सभी का स्वागते आजम बात करने वाले राजस्तान पसु परिक्षर भरती के बारे में जैसा कि आप सभी को बताए कि राजस्तान में पसु परिक्षर भरती जो है 5934 पदों के लिए निकली है ठीक है और इसका जो है नोटिफिकिस्टन 2023 में जारी हो गए था लेकिन जो इलेक्शन का दोर था उसकी वज़े से इसके जो फॉरम में इस्तगित कर दिये गए थे और इसकी अब संसुदित विज़े वापस चारी की गई है और इसमें ऑनलाइन फॉरम मांगे गए है अब ऑनलाइन फॉरम की देट के रहेगी वो चीज़ आप ध्यान डगें कि आपके ऑनलाइन फॉरम कब से शुरू है तो आपके online forum जो है 19 जनवरी 2024 से शुरू हो रहे हैं और 17 फरवरी 2024 तक आपके online forum बरे जाएंगे तो लगबग आपको एक महीने का समय मिलेगा तो आप निश्चित तौर्ट से जो समय आउदी के अंदर अपना forum बर ले अब रही बाद कि जो संसुदित विग्यप्ती वापस जारी हुई है तो इसमें किसी परकार का जैसे शैलिपस को लेकर हो गया या फिर अपकी qualification को लेकर हो गया युगजिता को लेकर तो इसमें किसी परकार का change नहीं हुआ है इसके लिए आप सभी को पता होना चाहिए कि दस्वी पास जो भी विद्धियारती है यह दिए आप दस्वी पास है तो आप इसका राजस्तान पसु परीचर का फॉरम लगा सकते हैं इसके लिए किसी परकार का कोई दूसरा डिपलोमा या सेटिफिकेट नहीं मांगा गया है और नहीं उसकी जरूरत है आपको सिर्फ दस्वी पास की मार्क सिट जीए अगर आपके पास हैं तो आप राजस्तान पसु परीचर परीचर का फॉरम लगा सकते हैं जो कि 19 जनवरी से 17 फरवरी 24 तक भरे जाएंगे ठीक है अब रही बाद सेलिबस की तो सेलिबस में भी किसी परकार का कोई बदलाव नहीं किया गया है सेलिबस वही रहने वाल है आपका पार्ट A एक सुपाँ जंग का और पार्ट B पैतलिज जंग का तीक है और इसमें किसी परकार का कोई बदलाव नहीं हुआ है पहले जो आपका इसमें IUC मता उसको लेके कुछ थोड़ा बहुत बदलाव हुए है चोटे मोटे जो कि आपकी जो है सैलिबस और IUC qualification है जो आपकी युग्जिता है परिक्सा देने के लिए उसमें किसी परकार का आपका changes नहीं हुआ है और यहां पर end में देखिए ये लिखा हुआ है नीचे कि विग्यापन की से सरते यतावत रहेगी यानि कि जो अपने पहले दोजार थे बिसम विग्यापने निकली थी उसमें जो सैलिबस है और जो आपकी qualification है दस्वी पास तो वो मांगिए है तो वही रहेगी उसके से आपको नहीं कहा है ठीक है